क्या गाना है ए बन कैसे हो गया शुरू हो जा शुरू हो जा शायद इसमें कुछ खराब ही नहीं है ज़रूर इसे में कुछ प्राब्लम है मुझे नीचे यह रेडियो चलो चल कर टीवी देखते हैं यह क्या यह क्यों नहीं चल रहा पहले रेडियो अब टीवी भी बन यहां इतना अंधेरा क्यों है यह लैम्प क्यों बन है लाइट भी बन है कौन आया है यह तो बिजली का बिल है इतना लंबा चौड़ा बिल लाइव ना मेरे पास पैसे है ना मैं बिल भरूंगा बड़ी भूख लगी है खाने को कुछ भी नहीं बचा यह है लेकिन इसके एक्सपारी डेट तो दीन साल पहले ही खतम हो चुकी है कुछ काव की नहीं है चलो देखते हैं इसमें कुछ पैसे होंगे कुछ खा लूँगा इसमें तो सिर्फ एक खाया हुआ च्विंगम है हाई रे गरीबी क्या दिन है ना खाना न पीना सिर्फ रोना ओ रोना पीडू उख तो आप उनको भी बहुत लगे लिए बीडू रोना बंतर हो देख नौकरी का इंटर्व्यू अक्ति जले लिए ले पढ़ ले मामू यह क्या नौकरी का टेस्ट पोन नमर के साथ याने मुझे नौकरी मिलेगी आज मेरी नौकरी का पहला दिन है वाई सेकरेटरी वेल्कम सर आईये मेरे साथ यह आपका कैबिन एकदाव जाका अली शान कैबिन है पैसा है और आराम है यह क्या अलाम बज गया सुबह हो गई इंटर्व्यू के लिए जाना है लेट हो गया चाहे नाश्ता बस में ही करू आफिस चलिए आगे आफिस चल्दी चलोगी कही लेट ना हो जाए हाई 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 क्या किदाब है मिस्टर और अंदर चलो मैं आया जलो अपने दाथ दिखाओ आण देख लेचे एक ताम थाका नेक्स अपना पैर दिखाओ है रही कि लोहा हतोड़ा तूट गया मेस्टर आओगी आप तुमारी बारी जी सेर अभी आया इसका क्या हो गर्माब अंदर चल के देखते हैं वीडू जी सेर कुछ नहीं खड़े रहो पारे अंदर तो कुछ भी नहीं है हम आप लोगों को ये सारे शेप्स इस पकसे में पिट करां हां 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 जी हां पूरी तरह ओके यॉर टाइम स्टार्ट नाओ अहो मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है आएम डैन इसे मुझे दो इसे बना गलत कर रहे हो तो क्या करेगा लांच टाइम चलो साब खाने पे चलो आ गया मैं भी आहो वह बहुत साब सफाई वाला खाना मिलता है यहां खाना चल्दी जल्दी खाना एकदाम नकास मैं तो आराम सा अड़े निकालूंगा और आराम से खाऊंगा मेरे टिफिन खाली है मैं तो टिफिन ही खा जाऊंगा मैरे अध्या भी बाके और मैं खाने के बाद काफे पीता हूं अरे अच्छा मेरे उपर से अच्छा ये क्या थोड़ा सा खाना बचा है खा लेता हूं चल्दी चल्दी खाम पर चलो ओके सेर ओल दबैस्ट वो जो बॉक्स है ना उसे पीछ में रखना है तुम जाओ ओके देखे पहलो हां की दाकत देखी अब बॉक्स को उठाता हूं सारे मॉप्स को लगाता हूं और फिर बॉक्स को लगाता हूं अब इथा लाए ये यह क्या हो गया अगी भाई तो काम से गए अब इधार आईए कि यहां का सबसे बड़ा काम हुआ हो काम मुझे में लेगा इस पाइप को इस पोतल में लगाए लीवर भीचिए और पोतल फड़िए समझे पहले तुम क्या मैं क्या करना है पाइप अंदर डालना है पीडू किस कोई पाइप के अंदर ले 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 लिया मैं किते जा रहा हूं क्या देखिया है दुनिया का पहला पहलवानी कचुमबर अच्छा है मेरी तो रुमाली रोटी बन गई हाफ ताइब अहूर बिल्ले को बहुत दोया अब दू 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 लेगा मामू चल बिल्ले और पिटने के लिए तयार हो जाए उसको उठा ले बाबा यह पकड़के रखना भीडू मैं भरते जाता हूं ओके मुकाबला शुरू मेरे गलाव इतने भारी कैसे होगे आजा मैं तुझे और मारूंगा यह क्या है विचे था है ओगी हाई तुमार रहे कॉंगनेचुलेशन्स होगी अब तुम इस कंपणी के टाइवर हो धेरा ही कारी की चाबी तेंक्यू सर कारी ठीक से चलाना मदद के लिए थेंक्यू कोकरोज गैंग कोफी का चोटा सा टुकड़ा सभी जगह से एक दम सही यही है सही इसको पीसता हूँ लेरी गुड अब पीसने के बाद इसको केटल में डालता हूँ हो गया तैयार बस अब इसे उबालने की देरी है आज को थोड़ा सा तेज कर दूँ काफी मेरी काफी चल दे उबाल अब हमारा दिमाग उबलने लगा है उबल गई अब फीना कोफी उबालने वाले तेरा मुझ काला अब ये हिचकी ही करेगी मुश्किल तेरा जेना क्या करो इस हिचकी का कुछ नहीं कर सकता ना बाबा मैं पानी पी सकता हूं पानी ये भी नहीं मामु इसका केमिकल लोच हो गेला है क्या करो इस हिचकी पे कोई तो हिलाज होगा मिल गया डॉक्टर कुरसी वाला सभाल के आओगी स्टेड़ी स्टेड़ी बच गया तो तो बच गया बिल्ले है लेकिन तेरी लाइब्रेरी नहीं बच अब तो डॉक्टर कुरसी वाला के पास जाकर ही रहूंगा लगता है आज ये पूरा शहर हिला है अच्छा है काम में लगता हूं मामू आगया डॉक्टर ये डॉक्टर है या कारपेंटर सब तूटे फूटे फरनीचर लग रहे हैं बेटा होगी आजा पिल्ले ने मारी हिचके डॉक्टर की छट पिचके बोल क्या तकलीफ है होगी ओए बात मत कर सीधे अंदर जा ओए ओगी तुफिकर ना कर तुफिक हो जाएगा अरे ये क्या एक हिचकी की तरी बड़ी सजर बिल्ले ने ठीक ही कहा था ये डॉक्टर नहीं कारपेंटर है कॉक्रोज गैंग तुझे और ठीक कर देगी मुझे प्लास्टर क्यों बांधा मेरी कौन सी हड़ी तूटी है तूटी नहीं मामा पूसे की तूटने वाली है एक बद तो है कॉक्रोज उने जो कहा वो कर दिया तोड़ दी बिल्ले की हड़े अब बिल्ला घर जाते जाते तोड़ेगा अपनी गड़े घर तो आ गया लेकिन मेरा इलाज नहीं हो पाया इतनी दूर जाकर मैंने क्या पाया थोड़ा सा पानी भी लेता हूँ आज फ्रिज थोड़ा खाली-खाली लग रहा है अरे यहां तो फ्रिज है ही नहीं कहा गया मेरा फ्रिज फ्रिज के निशान तो है अभी ढूंदूँगा थोड़ी दोरजा फ्रिज भी मिल जाएगा मामू बिल्ला इस कमिंग मामू बेला पापपा फुट जाओ छोड़ूगा नहीं बिल्ला कावियो तुम्हे कर दूंगा टियर अने ब्रेक लगाओ बीडु पतली घली से निकलते हैं मैं फियाओं ऑच्वork के लिए अज हिचकिकी बदावलकत मूटी हो जाह के अष्वन लिए तुम जहाँ तक जाओगे मैं पीछा करूंगा फॉचों लोग का पीछा चोड़ूदा नहीं चोड़ूदा हाँ चाड़ दो मुझे चाड़ दो तेरे बोन सोड़ेंगे मम गोला, पिल्ला आगे दया, मम उसके पिछे दया ममि बलार पिल्टे को करोच पहिंदो सब्सक्राइब इतना व और चभी पर चुछक कहा दा Лिया चाहिए standard है बाबा पकड़ूंगा बिल्ले कुछ भी पकड़ अगर यह क्या कर रहा है चल भागे हसे पता नहीं बिल्ले में आज क्या खास है आज सब उसके पीछे पड़े है पहले कोक्रोच अब यह अगे डेडेंड है रुकना पड़ेगा लेकिन यह फ्रेज्टा ही रुकेगा मैं बच गया खत्रों से खेल रहा है मजा है मामू अभी बताता हो चले गए मेरी हिचकी कहां गई कहां गई नहीं आ रही लगता है चली गई लगता है नहीं सच मुझ चली गई चलो अब मैं भी सो जाता हूं गुड़ नाइट होगी गुड़ नाइट सुभा हो गई बिल्ला के नेंद खोले गई कॉफी को पीसूंगा गैस चलाओंगा उसको उबालूंगा कप में डाल कर पी जाओंगा एक मिनिट संभाब के होगी अरा बाबा यह नई बीमार शुरू हो गई सामन लो और निकलो नहीं तो यह फिर सठीक हो जाएगा छेग मिलने छेग इस बार पता नहीं क्या-क्या तो आज कितने बर्सों बात प्रश कर रहा हूं लेकिन फिर भी मेरे दाउंद तो चमकेंगे ही कौन है भाईया नहीं भाबी और भतीजा भी बतीजा मैं हूँ भतीजा मैंने आभी खाया है पीज़ा मुझे तो आखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा वीटी यह तुम ही हो ना हाइए सुनोगी हमें शॉपिंग पर जाना है तो इसका ध्यान रख तब तक मैं और तेरी भाबी ज़रा जाकर आते हैं और तु इसे संभाल ठीक है भाईया हम लोग शाम तक आते हैं चल स्वीटी देर हो रही है चलते हैं वाई होगी थैंक्यू आप मेरे चाचा हो ना मैं आपके साथ मस्ती करूं और इसका हाथ तो भाईया की तरह ठाई खिलो का है चल अब चुप चाप चल कर सोजा तब तक मैं तेरे लिए ठाना लेकर आता हूं नई नो खाना मुझे आपको मार खिलाना है यह तो बिल्कुल अपने पापा पर गया ह है बहुत फोड फोड करता है मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि यह मेरी मजबूरी का कुछ जादा ही फैदा उठा रहा है मैंने कहा ना मुझे नई सोना अंकल मुझे नई सोना चुप चाप अच्छे बच्चे की तरह इस जूले में सो जा पिना चिक जिक किये तब तक मैं खाना लेकर आता हूं नई मुझे नई सोना तोड़ दूगा फोड़ दूगा पीडू विल्ले का भतीजा बहुत काम की चीज है इसका धिमाग बिलकुल काली है अप उन भतीजे के पास जाएगा उसको उठाएंगा और अप उन के अध्डे पे लेके आएंगा फिर अप उ मामू कहीं का भीडू कोई नहीं है अल्ला बोल अर जरा थेरा बोलना ना बाबा पता नहीं अंकल खाना लेके कब आएगा मुझे तो बहुत भूक लगी है अब उनको भी पैसे की भूक लगे लिए मामू आजाओ सब लोग यह चिरकुट लोग कौन है भीडू बोला ना दिम भी नहीं जीता सौरी भाई लोग लास्ट थाइम अपनी रैंड बज गई लेकिन इस बार ऐसा नहीं होएंगा इस बार अब उन रस्सी से उसको उठाएंगे और उसको स्केट बोर्ड पर बिठाके स्केटिंग कराते भगा के ले जाएंगे उसके बार पैसा ही पैसा क्या थाक रिया है मुझे ऐसा वजन वजन क्यों लग रहा है तैयारी हो गई है अब भातीजे को उठाले रहा माबा अरे मैं अचानक उपर क्यों जा रहा हूं देरे देरे सब पता चल जाएगा यह गया आजा नीचे तुमारा खाना और चड्डिया मैं ले आया हूं यह कौन था कोण नहीं अंकल मैं हूं आपका भतीजा मुझे बचाओ यह तो भतीजा ही है धर्नामत भतीजे मैं आ रहा हूं आजा भतीजे बाइ-बाइ कोक्रच ओं अगे स्पीड ब्रेकर है ब्रेक लगाना पड़ेगा लेकिन यह ब्रेक लगता ही नहीं है मैं तो गया लेकिन मैं तो बच गया अंकल इतनी जल्दी नहीं मामू भतीजे इसको तक केक से उठाला बाबा रग जाओ यह क्या मुझे बचाओ अभी बचाता हो अंकल आपने मुझे गिराज दिया है अब उसे बचाना है अंकल मुझे बचाओ अंकल धरना मत भतीजे मैं तेरा चाचा आ रहा हूं अरे बिल्ले आ रहा है वोल का तो करका है जा रहा है आँच संद है बड़तर दोने का इन अहो यह कौन आया मेरे घर में सारी बोब आज संद है तुझे धोने का दिन है मुझे बचाओ प्लीज अरे थोड़ा भचन है लेक這邊une other map अरे मैं क्या करू ? हाँ चाकू मुझे चाकू चाहिए इस चाकू से मैं बज जाओंगा बीडू ये तो अपने को इस खीच मेल है मुझे चाकू चाहिए यह क्या गैस चालू कर दिया आज ये भतीजा जरूर सबकी बैंड बजाएगा अच्छा है चाकू चाहिए पकड़े रहना बीडू अर यह पाइसे के लिए और क्या क्या करना पड़ेगा मालू नहीं रह बाबा चाकू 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 वा क्या बात है लंगो धरी बिल्ले के बैटे ने तीनों कोकरोचों को उठा के अलग अलग जगा पटक दिया नेरी तो बैंड बच गई मैं तो बोख लगे अर बाबा इ यह मैं आ गया यह मैं जा रहा हूं इस भतीजे ने मेरी नाखी कटवा दी अंकल मुझे बचा लों अंकल नहीं छोड़ूंगा अंकल हे डरना मत भतीजे तेरा चाचा तुझे बचाने आ रहा है नहीं छोड़ूंगा अंकल पहले मुझे जुड़ाओ मैं आ रहा हूं भतीजे कोकरोचों आज तुम्हें पता चलेगा तुमने किस से पंगा लिया है मैं तो गया मैं भी आ गया अंकल रुक जा मामू तु वहां क्या कर रहा है अंकल मुझे मचाओं अंकल मैं तुझे पकड़ लूँगा कूच जा मैं कहां हूं तुमेरे उपर है भतीजे मतलब मैं बच गया सब हस रहे है लेकिन गैस कौन बंद करेगा जल्दी चल स्वेटी अपना बच्चा रो रहा होगा बच्चा नहीं अब पूरी दुनिया रोएगे अच्छा है भैया ये लीजे आपका बेटा हाई पापा ओई हाई मेरे भती जे का ध्यान रखिए बाई मैंने कहा था ना ओगी के पास रखते हैं बेटे को कुछ नहीं होगा हाँ बेटे को मुझे बहुत कुछ हो गया आज बहुत दिनों बात भैया से मिलूगा भैया मैं आ रहा हूं पता नहीं यह सिक्षित कि लिए है क्वोन आएगा भैया मैं आ गया पत्ता नहीं भैया यहां क्या करते हैं आयो आजा मेरे शेर सलाम भैया ओई ये देख मेरा प्लेन एह आपका है ओई ये नहीं ये देख ये प्लेन भैया ये उड़ता भी है इस दो घर जा रहा हूं बहुत पॉरफुल प्लेंग है बिल्कुल मेरी तरह ये बहुत ऊचा उड़ता है बहुत ऊचा ओ कहा गया बहुत उड़ना ओँ यहां तू डर क्यों रहा है यह प्लेंग बहुत ताकट वर है समझा वोगा पर मुझे नहीं उड़ना अरे इधर तो आज भाया मुझे उड़ा कर ही रहेंगे बिल्कुल सही कहा यह देख भाइया तो गए मतलब मैं गया और रुप जाओगी अप्रोच गैंग पाइलोट बने आगी तु फिकर मत करना तेरा भाइया तेरे साथ ही है यह तो उड़ने ला है अब मजा देखो अज कुछ भी हजाए नहीं चोड़ूगा आज कुछ भी हजाए नहीं चोड़ूगा ओट इस इस मां नाखूद बड़ा ना बुरी बात है अई नहीं अई वे तो चीपा गया आँ मैं अच्छानक उड़ने क्यों लगा तुम लग क्यों उड़ रहा है वाग्या बात है बिल्ला और कोक्रोचों का टोला बन गया आग का गोला अच्छा हवा में तो बैंड बजी ही थी लगता है पानी में भी बैंड बजेगी तरना मत बिल्ला फिर से टेक आफ हो जाएगा बोला था न है यह क्या प्लेन के साथ मैं भी भूल गया हाँ अब ठीक है को क्या बात है सारा पानी बह गया और बिल्ला भी अच्छा अब थोड़ा सा रावडी खेल खेलता हूँ छोड़ दो पिटे बॉस यह क्या किया पिलना तो बच्छे बन लिया बापी अब इस तरह बाजा अब तीक है अब यह कहा ले जा रहे है अब ट्रेन से बैंड बजवाएंगे आप जलो जल्दी जल्दी कपड़ा बलाना है यह यह कौन आगे यह जल्दी जल्दी वाग्या बाथ है बिलने को देख के ट्रेन पीछे हग गई अच्छा है ट्रेन तो बॉक लगे रहे तपलो काज खोल दे मोगो लोग रोचो ट्रेन के अंदर फ्रेन घुसा दिया और बाहर भी निकाल दिया इतना कपड़ा बन गया जल्दी जल्दी मुझे बचाओ खबरा न मत आगी तेरा भाई आगे तुझे बचाने यह क्या है वाग्या बात है हवा में उड़ते भाई को बचाने चला था खुद ही की हवा निकल गई प्लेन तो उल्टा हो गया मैं आ रहा हूं कोक्रोचो चलो स्था करते हैं नहीं चोड़ोंगा निकलं में वीडू निकल के कहा जाओगे आज तो नहीं चोड़ोंगा तुो इस अपने आपको बचा यह पंखा कर अभी समझ में आएग आएगा छोड़ दे मामू अब तो नहीं छोड़ूंगा क्योंकि इस बार मैंने पकड़ लिया है तुम लोगों को लेकिन अब मैं इस प्लेन को उतारू कैसे समझ मैं नहीं आ रहा तु फिकर मत कराऊगी तेरा भाई आ गया है अनसा बटन दबाओं ये वाला दबा दे ये वाला ये क्या बिल्ला तो फसज गया मेरा भाई तो बच गया अब तुम नहीं बचोगे योई तो बैंड बजा देगा मामू शही कहा बैंड तो बचेगी लेकिन हमारी नहीं तेहरी पराइशूट खोल दो यह तो बच गया मुझे बचाओ भाईया अभी आया आजा मेरे प्लेन में आजा आ रहा हूं भाईया भाईया तो गया मैं भी गया अब क्या हो गया सामने देखिए भाईया क्या बात है तिन दहाडे पंचियों की हजामत कर दे सौरी भाईया कोई बात नहीं ये क्या हो रहा है प्लेन का पेट्रोल खतम हो गया अब क्या करें तो कुछ मत कर भिलने जो करेगा प्लेन भी करेगा वह गिल जाएगा और तू भी अच्छा पोगी चल मेरे साथ हे भैया कूदने में मजा आ रहा है तू कूदते रहे तो भाईया, क्या बनाएंगे प्लेन प्लेन तो अब मैं बनाओँगा इधी क्या कर रहा है देक समै जाएगा थोड़ जी और मैंनद बन गया प्लेन तुम यही रुकना मैं अभी आया विल्ला गया कोक्रोज गैंग आया अब आएगा मसा प्लेन उड़ाने में मसा आएगा भीडू सही बोला ये प्लेन तो फित है बस अब बजगीन की बैंग मुझे उड़ाया था रहा अब मैं इको उड़ाऊंगा इसे कहते हैं बदला आज मेरी टीम जीत के ही रहेगी सुरो मेरी बात सामने वाली टीम को तो डालो तो डालो अब ये कॉल सामने आ गया मुझे धर की सफाई करनी है पर ये वैक्यूम फ्लेनर का फ्लट कहां नगा हूँ तो समझ में नहीं आ रहा है और ये तो हटने का नाम ही ने ले रहा है अच्चा सुना ही नहीं दे रहा है क्या है यह कितना चिला रहे हुआ ज़रा शांती रखिये अब इस प्लट का प्या करूँ हाँ हाँ मिल गया ये गया बाहर ये गया अंदर उप्स लगता है मैंने टीवी कपड़ा थिकाल दिया कोड़ दूँगा कोड़ दूँगा मेरी पैश बन कर लेकी हिम्मत कैसे कि तुने अगली बार ऐसे कोई गल्ती मत करना अगर वैक्यूम ठीनर मों में डालना ही था तो पूरा डाल देते हैं भाईया कोई बात नहीं उन तो पड़ केला है मामू फुटबॉल मामू ये तो अपन का टीम खेल रहा है अपन के टीम के लिए अपन स्वेयर लीडर गिरी करेगा था मामू खुच जा भिर जा पैल बजा डाल सामने वनी टीम की चाहिए कितना भी कुछ गोल ले जीतने वाली तो मेरी ही टीम है लेकिन ये क्या हो रहा है इस बार हमपायर ने तो मेरी टीम के खिलाफ पैनल्टी की डेदी इसका मतलब है कि गोल हो सकता है वो भी मेरी टीम के खिलाफ काश कोई गोल न हो जाए इस शेंडी वाले को देखके तो लगता है कि गोल होगा बिल्वर ओए ये क्या हो गया गोल हो गया इसे कहते हैं चानी पार गोल ऐसा नहीं हो सकता मेरी टीम नहीं हाल सकती मामू खुशी मनाओ अब उनकी टीम जीत गए लिए ओ यहां बहुत चिला रहे तू अब तुझे बताता हूँ चिलाना क्या होता है शोर किसे कहते है अब मैं बजाता हूँ तेरी बैंड चल निकल ले अपने घर यह कुन गया रबाबा चल देखते वो बिल्ले ने अपने की बैंड बजा ली मामू इसका तो अलत खारा रहा बाबा तो देखता क्या है दवा देना शुरू कर आपक्या मामू तुम लोग का थेजा आओ दोगे लेक्या तुम लोग ने अपने इस बिडू कुमारा यह सौरी रहा बाबा हि यह है भाकर आपgens व्यार वापस से सौरी रहा सुड़ा लोग आपकर को अपने पैर से लाग ड journeys दूसरे को लाग मार ले देरें दुश्य कोई अपने दूसरे नहीं देने का तो लोग को आपकर कया बॉलने कि अपनी तो पूरी बैर जाला लो देटी है उसका बॉल उसके हाथ में बीडु लो बहार आजाओ मैधान में कोई नहीं है वीडु मैधान खालिए आजाओ मैधान में वा कि अबात है फुटबॉल सुना था ग्राज बॉल पहली बार देखा अच्छा है मैं तो पॉक लागए रबाबा और यह घास है कि खोड़ता क्यों नहीं फीडू लोगे घास का क्या करनी का मालूम नहीं रबाबा अब उनको मालूम है आज अपन के पीछे रहें रहें बड़े घास पर अल्लों क्या क्या नहीं करवाता है इसने मेरे सारे फूल साफ कर दिये बहुत बुरा हुआ इन कोक्रोचों को नहीं छोड़ों नहीं छोड़ूंगा पकड़ोंगा ए पकड़ लिया ए रोको रोकते तपाई वरना मुझे ये रोकना पड़ेगा लगता है मुझे ही कुछ करना पड़ेगा अब बोलो बचके कहा जाओगे जाएंगे यूटन मारेंगे मामों वाग्या बात आए यूटन मारके सब लोग सीथ है आओ के घर में खुछ गये अच्छा है आओ मेरे बाल कहां गये ये देख मामों कैसा है यकदा मस्त विल्ले तुने मेरा टीवी तोड़ा मुझे रेड कार्ट दिखा दो ठाक ठाक किडिकी आओ फुटबॉल सिर्फ पैर से नहीं सर से भी खेल सकते हैं पता नहीं बॉब ने किस जनम का बद्रा लिया लगता है बहुत बड़ी है मिलने है आओ पढ़ने वाली तो तुम्हें भी है वो भी बहुत पुशोरों के बीडू कोई फाइदा नहीं आओ बीड अगसा तोड़ रहा बाबा तोड़ रहा हूं बीडू ये फुटबॉल अभी खेलने का किदर चल गई बत्ती आज़ो भीडू लोगा है बीडू पूरा हरा बरा मैदान है हल्ला बोल देते हैं तुम लोग तयार है ना पहले बह बोलता हूं हल्ला बोल बीडू ये तो सपन बीडू के दिमाज में कौन सा प्लान है अल्ला बोल बोल दिया बाबा बीडू मैदान तयार है अब प्लेयर जमा करते हैं बीडू लोग आजो नया स्टेडियम बांदिल आ है क्या बात कर रहे हो परकुरतार सच्छी फ्लाइंग फुटबॉल खेलूंगा रहा हूं कहा हो लोग चला फुटबॉल खेलते हैं यह कर लगता है आज दुनिया के सारे कीडे यहीं जमा होंगे एज आज सेड लुक एड दिस कीडा वर्सेस कोकरोच लाइफ रॉम बिल्ला स्पेट पीडू सीटी बजाने के बाद शुरू करो बहुत दिन होगे फुटबॉल मैच नहीं देखा यह क्या सीटी कहां बजी को खेल रहा है मेरे घर में फुटबॉल तो घर में नहीं भाईया के पेट मत ने थीक है ओयोगी खड़ा खड़ा देख मत कुछ कर अभी कुछ करता हूँ चल्दी कर आपने सही कहा खड़े खड़े देख मत तो मैं आज बैट कर देखूंगा और हाँ मैं देखते देखते चूस पप्यूंगा ही मेरी टीम को चेर भी करूगा कर देखते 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 हैं